हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Pariksha Plan में। तो कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे होंगे। और जैसा कि आप लोगों को पता है कि वीडियो का थंबनेल जो है आपको इस बात की जानकारी दे रहा है कि वीडियो में किस बात पर चर्चा होने वाली है, यानी कि आपके CTET exam में अब सिर्फ एक महीने का समय बचा हुआ है। 7 जुलाई को आपका एग्ज़ाम होना है और 7 जून आज हो चुकी है, यानी कुल एक महीना आपके पास शेष है अपनी तैयारी को करने के लिए। तो इसी महत्वपूर्ण बिंदु पर इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो CTET exam 7 जुलाई को होना है, कुल एक महीना आपके पास शेष है। तो अब आपका जो समय है वो रिवीजन करने का है, यानी आपने अभी तक अपना सिलेबस कंप्लीट कर लिया होगा, जो भी इम्पोर्टेंट टॉपिक हैं उनको पढ़ लिया होगा, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी पढ़ लिए होंगे, प्रीवियस ईयर के पेपर भी देख लिए होंगे। अब कुल 30 दिन में आपको रिवीजन करना है, यानी कि जो भी आप पढ़ चुके हैं उसको एक बार आपको रिवाइज करना है। कोई भी टॉपिक आपका छूटा हो उसको कंप्लीट कर लीजिए। कोई भी क्वेश्चन आपको ऐसे लगते हों कि ये पूछे जा सकते हैं और ये पिछले वर्षों में कई बार पूछे गए हैं, तो उन प्रश्नों को अवश्य ही पढ़कर जाइए। तो चलिए चर्चा कर लेते हैं कि एक महीने में कैसे कर लें तैयारी CTET की कि आपका एग्जाम क्लियर हो जाए। तो यदि आप पेपर फर्स्ट के लिए तैयारी कर रहे हैं, यानी कि आप पेपर फर्स्ट देने वाले हैं, तो CDP, EVS, mathematics, language first और लैंग्वेज सेकंड, इतना आपके पेपर फर्स्ट में आता है। तो सीडीपी आपका 30 नंबर का, ईवीएस 30, यानी सभी जो विषय हैं 30-30 नंबर के पूछे जाते हैं। तो सीडीपी में यदि आपने अभी तक प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन नहीं पढ़े हैं तो पढ़ लीजिए। इसके अलावा सीडीपी के कुछ ऐसे टॉपिक हैं जैसे जीन पियाजे, वाइगोत्स्की, विकास वाला जो चैप्टर है डेवलपमेंट, वो आपको कंप्लीट पढ़ के जाना है। इसके अलावा जो पठन विकार हैं यानी अधिगम अक्षमताएं, उनसे प्रश्न पूछा जाता है तो वो भी आपको पढ़नी है। इसके अलावा सिलेबस उठाकर देख लीजिए, जिन टॉपिक से प्रश्न हमेशा ही पूछे जाते रहे हैं उनको कंप्लीट टॉपिक को कंप्लीट कर लीजिए। और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन तो आपको पढ़ने ही हैं, लगभग 10 से 12 प्रश्न आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन से मिल जाएंगे।
बारह तेरह प्रश्न आपको मिलेंगे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन से। यानी ऐसा नहीं है कि प्रश्न पूरा वही छपा हो, प्रश्न जो है पूछने का तरीका अलग हो सकता है, पूछने का ढंग अलग हो सकता है, लेकिन प्रश्न जो है घुमा फिरा कर पिछले वर्षों से पूछ लिया जाता है। तो इसीलिए सीडीपी में प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जरूर ही पढ़ कर जाइए। जो टॉपिक बताए हैं, इसके अलावा आप खुद से भी टॉपिक देख सकते हैं। जो पेपर पिछले वर्षों में हो चुके हैं उनको उठाकर देख लीजिए कि किस टॉपिक से ज़्यादा प्रश्न आते हैं, उन टॉपिक को कंप्लीट पढ़ के जाइए। तो इतना यदि आप कर लेते हैं, प्रीवियस ईयर के सभी क्वेश्चन पढ़ लीजिए, जिन टॉपिक से प्रश्न पूछे जाते रहे हैं उनको पढ़ लीजिए। तो सीडीपी में आप 30 में से 21 या 20 आसानी से प्राप्त कर लेंगे। और समय कुल आपके पास 30 दिन का है और सब्जेक्ट आपको 5 पढ़ने हैं, यानी कि आपको एक सब्जेक्ट को अब 6 दिन देने हैं। तो 6 ना देकर आप सिर्फ 5 दिन दीजिए। 5 दिन में आपको सीडीपी का जितना भी बचा हुआ है कंप्लीट कर लीजिए। अब आते हैं ईवीएस पर। ईवीएस में एनसीईआरटी आपको कंप्लीट पढ़ के जाना है, थर्ड से लेकर फिफ्थ तक। थर्ड की बुक आप उठा के देख लीजिए, उसमें ज़्यादा कुछ नहीं दिया गया है। फोर्थ और फिफ्थ की जो बुक है उनसे प्रश्न बनते हैं, तो आप उनको कंप्लीट पढ़ लीजिए। छोटे-छोटे से टॉपिक हैं, आप उनको पढ़ लीजिए। ईवीएस में आपको जितने भी प्रश्न मिलेंगे एनसीईआरटी से जो पूछे जाते हैं, उन्हीं बुक्स की जो चैप्टर हैं उन्हीं से मिलेंगे। तो क्लास फोर्थ और फिफ्थ कंप्लीट पढ़कर जाइए, फोर्थ और फिफ्थ कंप्लीट पढ़कर जाइए। पेडागॉजी के लिए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पढ़ लीजिए और जो टॉपिक इंपॉर्टेंट हैं जिनसे प्रश्न पूछे जाते रहे हैं उन टॉपिक को कंप्लीट पढ़ लीजिए। यानी 5 दिन आपको ईवीएस को भी देने हैं, सीडीपी को भी 5 दिन देने हैं, मैथमेटिक्स को भी देने हैं, लैंग्वेज में भी 5 दिन और लैंग्वेज सेकंड में भी 5-5 दिन आपको देने हैं। यानी कि 25 दिन में आपको पूरा अपना रिवाइज कर लेना है। उसके बाद 5 दिन बचते हैं, उनमें आपको जो भी क्वेश्चन लगे कि ये पूछा जा सकता है या इम्पोर्टेंट आपको लगता हो कि ये पिछली बार पूछा गया था, इस बार भी पूछा जा सकता है, तो उन 5 दिन में ऐसे क्वेश्चन को छांट कर रखिए जो पूछे जाते रहे हैं, आगे पूछे जाने की संभावना है, तो उनको एकदम से रट के जाइए। तो ईवीएस के लिए बात कर रहे थे, तो ईवीएस में आपको इतना कंप्लीट कर लेना है। एनसीईआरटी पढ़नी है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी पढ़ने हैं और कुछ टॉपिक है ईवीएस में ऐसे हैं जिनसे हमेशा ही प्रश्न पूछे जाते हैं, जैसे कि एलिफेंट वाला जो टॉपिक है नंदू हाथी, जिससे प्रश्न हमेशा ही पूछा जाता है। पिछली बार भी पूछा गया था, 2023 में जो अगस्त में पेपर हुआ था उसमें भी पूछा गया था। तो आपने पेपर देखा होगा तो आपको पता होगा। तो नंदू हाथी वाला जो चैप्टर है उसको पढ़ के जाइएगा। मधुमक्खी से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण तथ्य हैं उनको पढ़ लीजिए।
घरों की विशेषताओं से भी प्रश्न पूछ लिया जाता है ईवीएस में, तो उसको भी पढ़कर जाइए। यानी कुछ टॉपिक ऐसे हैं जिनसे हमेशा ही प्रश्न पूछा जाता है। हाथी, मधुमक्खी, घरों की विशेषताएं, यानी असम में कैसे घर होते हैं, असम के घरों की विशेषताएं बताइए, राजस्थान के घरों की विशेषताएं बताइए। तो ये सब टॉपिक ऐसे हैं जिनसे हमेशा ही प्रश्न पूछा जाता है। पक्षियों के घोंसलों से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इस टॉपिक को भी पढ़ लीजिए। सुनीता विलियम्स, कर्णम मल्लेश्वरी, ये सब ऐसे टॉपिक हैं जिनसे प्रश्न आपको मिल जाएंगे, तो ये टॉपिक जरूर पढ़कर जाइए। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आप देखेंगे तो आपको इन्हीं टॉपिक से अधिक प्रश्न मिलेंगे, तो आप इन्हें अवश्य ही पढ़कर जाइए। और पेडागॉजी के लिए आप टॉपिक देख लीजिए जिनसे प्रश्न पूछे जाते हैं, और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन यदि आप पेडागॉजी के सभी पढ़ लेते हैं तब भी आपके पंद्रह में से दस नंबर तो पक्के हो जाते हैं, यदि आप ईवीएस के पेडागॉजी के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। और एनसीईआरटी जो पंद्रह नंबर की पूछी जाएगी उसमें यदि आप ये टॉपिक पढ़ लेते हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, तो दस आपके आ जाएंगे यदि पेडागॉजी में, और उसमें पंद्रह में से लगभग बारह नंबर अगर आपने प्राप्त कर लिए तो कुल बाईस नंबर आपके ईवीएस में आसानी से आ जाते हैं। अब बात कर लेते हैं मैथमेटिक्स के लिए। तो मैथमेटिक्स में लगभग पंद्रह नंबर आपके पेडागॉजी से पूछ लिए जाते हैं। कभी-कभी ये पंद्रह जो है चौदह ही नंबर के ही पूछे जाते हैं, और उधर जो क्वेश्चन आते हैं मैथमेटिक्स से तो उनमें से लगभग कभी-कभी सोलह प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। तो मैथमेटिक्स में जो क्वेश्चन आते हैं, आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देखेंगे तो आपको पता होगा कि क्वेश्चन जो है ज़्यादा टफ नहीं पूछे जाते हैं, अच्छे प्रश्न पूछे जाते हैं जो आसानी से हल हो सकें। तो आप इसमें से देख लीजिए कि किस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं, उन्हें प्रीवियस ईयर के तो सॉल्व करना ही है आपको, उन्हीं से संबंधित आपको प्रश्न मिलेंगे और पेडागॉजी में भी आपको इसी तरीके से प्रश्न मिलेंगे। लैंग्वेज में आपके जो लैंग्वेज फर्स्ट यदि आपकी हिंदी है तो आपको दो पैसेज उसमें पूछे जाएंगे, एक तो आपका अपठित गद्यांश होगा और एक अपठित पद्यांश होगा। तो अपठित गद्यांश और पद्यांश दोनों को मिलाकर पंद्रह नंबर का उसमें से पूछा जाता है, यानी गद्यांश से लगभग नौ नंबर का पूछ लिया जाता है और पद्यांश से छह प्रश्न पूछे जाते हैं। तो नौ गद्यांश के और छह पद्यांश के, यानी पंद्रह प्रश्न आपके पैसेज से ही कंप्लीट हो जाते हैं, दोनों पैसेज से जो गद्यांश और पद्यांश होते हैं। इसके बाद पंद्रह नंबर आपका पेडागॉजी का है, तो गद्यांश और पद्यांश को आप आसानी से हल कर लेंगे। पैसेज आपको पढ़ना है, गद्यांश और उसी से संबंधित प्रश्न होंगे, आपको उत्तर देना होगा। और इसी तरीके से पद्यांश और जो ग्रामर के क्वेश्चन आएंगे वो भी इसी गद्यांश और पद्यांश से ही आएंगे। और इतने कठिन प्रश्न ग्रामर से नहीं पूछे जाते हैं, सिंपल प्रश्न पूछा जाता है, आप उसे हल कर लेंगे। ग्रामर में आपको ज़्यादा नहीं पढ़ना है, बस यदि गद्यांश में कोई ऐसा शब्द होगा जिसमें उपसर्ग या प्रत्यय होगा तो आपको उपसर्ग या प्रत्यय बताना होगा। कोई संधि पूछ ली जाती है, यानी जो भी पूछा जाएगा ग्रामर में वो गद्यांश और पद्यांश से ही पूछा जाएगा। तो इतना आपका गद्यांश और पद्यांश में जब आप सॉल्व करें तो ध्यान से इसे सॉल्व करें और पंद्रह में से लगभग तेरह नंबर आपको इसमें लाने हैं। और पेडागॉजी में यदि आप दस नंबर भी ला लेते हैं तो तेईस नंबर आपके लैंग्वेज फर्स्ट में बन जाते हैं। और इसी तरीके से लैंग्वेज सेकंड में पूछा जाता है, गद्यांश और पद्यांश उसमें भी पूछे जाते हैं। इंग्लिश यदि है तो आपके पैसेज और पोएम जो आती है उससे प्रश्न बताने होते हैं और पंद्रह पेडागॉजी से पूछे जाते हैं। तो इसी तरीके से जिस तरीके से लैंग्वेज फर्स्ट को आप कंप्लीट करें उसी तरीके से लैंग्वेज सेकंड को कंप्लीट करें। जो पैसेज और पोएम है उसमें लगभग आपको तेरह या बारह नंबर तो लाने ही हैं। और जो पेडागॉजी के क्वेश्चन हैं उसमें यदि आप थोड़े से वीक भी हैं तब भी यदि आप नौ नंबर उसमें लाते हैं पंद्रह में से और इसमें यदि आप तेरह नंबर लाते हैं तो भी आपके बाईस नंबर लैंग्वेज सेकंड में हो जाते हैं। तो इस तरीके से अपना टारगेट लेकर चलिए। तो इतना यदि आप करके आते हैं तो आसानी से 110 प्लस नंबर आपके आ जाते हैं। यदि आप एक महीने में इतना कर लेते हैं तब, और यदि आप पहले से पढ़ रहे हैं, सब कुछ आपका कंप्लीट है, तो आप 125 प्लस आसानी से लेकर आएंगे। यदि आपने इन सभी का सिलेबस पहले से कंप्लीट कर रखा है और अब आप यदि रिवीजन करेंगे तो आप आसानी से इसे 125 का टारगेट क्रॉस कर जाएंगे। और यदि एक महीने एक महीने में ही तैयारी कर रहे हैं तब आप आसानी से 110 प्लस ला सकते हैं। जितना मैंने बताया है उतना आपको करना है। अब पेपर सेकंड के लिए बात कर लेते हैं। सीडीपी थर्टी का आता है और लगभग जो टॉपिक हैं पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड में लगभग तो सेम ही हैं, तो पेपर फर्स्ट के लिए और पेपर सेकंड के लिए दोनों के लिए तैयारी कर रहे हैं तो सीडीपी तो आपका कंप्लीट हो जाता है। कॉमन सब्जेक्ट है, दोनों में ही पढ़ना है। अब एसएसटी और मैथमेटिक्स ये प्रॉब्लम क्रिएट करता है पेपर सेकंड में। अब जिसका एसएसटी है उसको कंप्लीट एनसीईआरटी पढ़ना है, हिस्ट्री, जियोग्राफी और पॉलिटी क्लास सिक्स टू एट का। और जो मैथमेटिक्स और साइंस के हैं उनको भी साइंस एनसीईआरटी से पढ़ना है और सबसे इम्पोर्टेंट के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन। अब बात कर रहे हैं एक महीने के लिए, यानी अब आपको एक महीने में ही तैयारी करनी है तो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन एसएसटी के सभी पढ़ लीजिए, रट लीजिए और पेडागॉजी के भी इसी तरीके से पढ़ लीजिए। टॉपिक देख लीजिए जिनसे प्रश्न पूछे जाते हैं, एनसीईआरटी की बुक उठाइए, उस लेसन को खोलिए और कंप्लीट उसको पढ़ लीजिए। तो आपके एसएसटी में सिक्सटी में से लगभग 45। यदि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपने पढ़ लिए, टॉपिक उसमें से प्रीवियस ईयर के पेपर जब आप पढ़ लेंगे तो आपको ऐसे टॉपिक उसमें से पता चल जाएंगे जिनसे प्रश्न हमेशा ही पूछे जाते हैं। तो उन टॉपिक को एनसीईआरटी से पढ़ लीजिए, बुक उठाइए एनसीईआरटी की और वहाँ से कंप्लीट कर लीजिए, तो आपके जो टॉपिक हैं वो कंप्लीट हो जाएंगे, तो न-, प्रश्न जो है आपके गलत नहीं होंगे और आसानी से आप एसएसटी को सॉल्व कर ले जाएंगे। और इसी तरीके से आपको मैथमेटिक्स और साइंस में करना है, लेकिन प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सभी के लिए पढ़ने हैं, चाहे वो आपकी लैंग्वेज हो, चाहे लैंग्वेज सेकंड हो, चाहे सीडीपी हो, लेकिन प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जरूर ही पढ़कर जाइए। और इसी तरीके से आपका लैंग्वेज फर्स्ट और लैंग्वेज सेकंड में आता है, जिस तरीके से पेपर फर्स्ट के लिए बताया, पैसेज आता है, पोएम आती है, तो इनमें से 15 नंबर आपके यहाँ से मिलते हैं और 15 नंबर पेडागॉजी के। तो इसमें से 15 वाले पोर्शन में से आपको लगभग 13 नंबर लाने हैं और इसमें से यदि आप 10 भी लाते हैं तब भी आप 23 नंबर लैंग्वेज फर्स्ट में लाते हैं और 23 नंबर इसी तरीके से आपके सेकंड में, लैंग्वेज सेकंड में बन जाते हैं। बस आपको अपना टारगेट सेट करके चलना है कि इतना हमें सॉल्व करना ही है, तभी आप पेपर को क्लियर कर पाएंगे। अब बात कर लेते हैं कि जो लोग मेरे चैनल से जुड़े हैं तो उनके लिए मैंने क्या-क्या कंप्लीट करवा दिया है। तो ईवीएस मैं हैंड रिटन नोट्स से पढ़ा रही हूँ, एनसीईआरटी के मैंने नोट्स बनाए हैं और उन्हीं से मैं पढ़ा रही हूँ। और ये नोट्स आपको पीडीएफ यानी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाती है। तो मैं ईवीएस के प्रीवियस ईयर के सभी क्वेश्चन करवा चुकी हूँ और अब मैं हैंड रिटन नोट्स से पढ़ा रही हूँ और ईवीएस पेडागॉजी के क्वेश्चन भी मैं करवा रही हूँ प्रैक्टिस में। इसके अलावा एसएसटी हिस्ट्री और जियोग्राफी मैंने कंप्लीट एनसीईआरटी से पढ़ा दिया है, एक एक चैप्टर पढ़ाया है, किसी भी चैप्टर को नहीं छोड़ा है। एसएसटी की प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन मैंने करवा दिए हैं और एसएसटी की प्रैक्टिस भी मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की करवा दी है। और जो लोग साइंस के हैं तो साइंस के लिए मैंने कंप्लीट एनसीईआरटी से सिक्स टू एट की जो साइंस की बुक है उसको मैंने कंप्लीट करवा दिया है। साइंस के प्रीवियस ईयर के सभी क्वेश्चन करवा दिए हैं, ऑनलाइन और ऑफलाइन वाले पेपर, ऑफलाइन के सभी पेपर करवाए हैं, ऑनलाइन के कुछ पेपर करवाए हैं। साइंस की प्रैक्टिस भी मैंने करवा दी है और साइंस पेडागॉजी की प्रैक्टिस अब मैं करा रही हूँ। तो इतना मैं अपने चैनल पर कंप्लीट करवा चुकी हूँ। जो लोग मेरे चैनल से जुड़े हैं उनको पता होगा कि इतना मैं कंप्लीट करवा चुकी हूँ। और इस बार आपका सीटेट पास करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वैकेंसी आएगी तो आपका सीटेट पास करना बहुत आवश्यक है और ये इस बार का मौका आपका छूटना नहीं चाहिए, क्योंकि इलेक्शन हो चुका है, इलेक्शन का रिजल्ट भी आ चुका है। अब वैकेंसी का इंतज़ार आपको नहीं करना पड़ेगा, यानी वैकेंसी जो है वो आएगी, तो आपका सीटेट इस बार क्लियर होना चाहिए। और बहुत ही अच्छा मौका है, ये मौका आपके हाथ से नहीं छूटना चाहिए। इसीलिए अभी भी एक 30 दिन का समय है और 30 दिन में यदि आप इतना पढ़ लेते हैं जितना मैंने बताया है तो आप आसानी से सीटेट में 100 प्लस, 110 प्लस ला लेंगे। और मेरे चैनल पर सभी की प्लेलिस्ट बनी हुई है, चाहे E V S, P Y Q यानी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हो, science P Y Q, S S T, E V S hand written notes, S S T geography, S S T history, सबकी प्लेलिस्ट बनी हुई है और आपको वहाँ पर सभी वीडियो एक साथ मिल जाते हैं। और टेलीग्राम पर आपको ई वी एस के हैंड रिटन नोट्स की पी डी एफ भी मिल जाएगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।